नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल स्टेशन of education. आज हम सीखने वाले हैं इस वीडियो में हीटर के कनेक्शन, star connection और Delta connection. ये आर वाई वी तीन फेस हैं और मैंने यहाँ तीन हीटरों को ले रखा है, A one, A two, B one, B two और C one, C two, delta और star connection. अगर हमारे पास में सिंगल फेस के हीटर हैं, हमें तीनों फेसों पर लोड को डिवाइड करना है, तो कैसे डिवाइड करेंगे? मैं मान लेता हूँ कि हमारे पास में हज़ार वाट के तीन हीटर हैं, तो हमें तीनों फेसों पर डिवाइड करना है सिंगल वोल्ट के 220 वोल्ट के हैं, तो हम कैसे लोड को डिवाइड करेंगे और इसका कनेक्शन कैसे करेंगे? स्टार और डेल्टा में हम इसका कनेक्शन कैसे कर सकते हैं? अगर ये मेरे पास हीटर 220 वोल्ट ना होकर 440 वोल्ट है, तो इसका कनेक्शन हम कैसे करेंगे और लोड को कैसे डिवाइड करेंगे, स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे हम। बस आपको करना ही है, वीडियो को शुरू से एंड तक स्टेप बाय स्टेप देखना है। इस वीडियो में मैं सारी चीज़ क्लियर करा दूंगा, हम स्टार और डेल्टा में कनेक्शन कैसे कर सकते हैं और लोड को कैसे डिवाइड कर सकते हैं, सिंगल फेस कनेक्शन या थ्री फेस कनेक्शन। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल स्टेशन of education पर नए हो, आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें इलेक्ट्रिकल से जुड़ी सभी प्रकार की वीडियोज़ के लिए, और बेल आइकन को भी ऑन कर दें जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाए और आसानी से आप हमारी वीडियो देख सकें। तो दोस्तों, आपका टाइम ना ख़राब करते हुए हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जैसा मैंने ये कनेक्शन बना रखा है, ए वन, बी वन और सी वन, ये तीन हमारे सिरे हैं जिस पर मुझे कनेक्शन को देना है। ए टू, बी टू और सी टू, इन तीनों को एक साथ में लूप कर दिया है, एक साथ जॉइंट कर दिया है तीनों को। ये तो है हमारा star connection. तो पहले हम करेंगे इसका star connection. अगर हमारा हज़ार वाट का हीटर है, 240 वोल्ट, 220 वोल्ट जो सिंगल फेस का हीटर है, तो हम कैसे डिवाइड करेंगे और उसको कनेक्शन कैसे कर सकते हैं तीनों फेसों के द्वारा। तो हम कनेक्शन करते हैं इसका। ये मैंने तीन फेसों को जोड़ दिया, जैसा यहाँ देख रहे हो फर्स्ट में ये बी, वाई और आर तीनों फेसों को जोड़ दिया। अब हमें ए वन, बी वन और सी वन इन तीनों को क्या करेंगे, जैसा आपने यहाँ देख रहे हो तीन सिरों को हमने एक साथ में लूप कर रखा है, एक साथ जॉइंट कर रखा है, तो तीनों को हम एक साथ जॉइंट कर देंगे, ठीक है।
ए वन से बी वन और बी वन से सी वन। तो हमने तीनों फेसों को यूज में ले लिया। सिंगल फेस का कनेक्शन है ये, क्या है, सिंगल फेस कनेक्शन। तो हमने तीनों फेसों पर करंट को डिवाइड करा है तीनों हीटरों में, ठीक है। यहाँ तक क्लियर समझ में आ रहा है। ये हमारे हज़ार हज़ार वाट के तीन हीटर हैं और वन हर फेस पर हमने लोड को डिवाइड करा है। star connection में क्या करना है आपको, एक चीज़ का खास ध्यान रखना, क्योंकि आपका रेजिस्टेंस जो आपका लोड है ये सेम लोड का होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक हज़ार वाट का है और दूसरा 200 वाट का है, तो उससे क्या होगा, अनबैलेंस हो जाएगा, रेजिस्टेंस कम ज़्यादा होगा, जिससे किसी में करंट कम जाएगा, वोल्टेज कम होंगे, किसी में वोल्टेज ज़्यादा होंगे, जिससे हीटर और शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो आपका इस बात का star connection में इस बात का ध्यान रखना कि सेम उसका बाट का सेम पावर का हीटर होना चाहिए, ठीक है। तो ये है हमारा star connection. अब देखते हैं हम Delta connection. अगर हमारे ये हीटर तीनों 440 वोल्ट के होंगे तो हम load को कैसे डिवाइड करेंगे और इसका कनेक्शन कैसे करेंगे इन हीटरों का, ठीक है। हम नेक्स्ट आगे चलते हैं। हाँ दोस्तों, स्टार समझ में आया, star connection. हमने हर फेस में 230 volt, 240 volt single phase connection दिया है। यहाँ आप इस हीटर में देख रहे हो सी वन सी टू में एक फेस आ रहा है और इसमें भी एक फेस आ रहा है बी वन बी टू में, और यहाँ ए वन ए टू में भी एक ही फेस आ रहा है। तो ये सिंगल फेस कनेक्शन है। अब हम थ्री फेस कनेक्शन करेंगे इसी में, ठीक है। ये रिपीट करा था मैंने। तो अब हमें करना क्या है, ये जो लूप था तीनों को एक साथ जो जोड़ रखा था ए वन बी वन और सी वन, इसको मैंने हटा दिया। अब ये तीनों कनेक्शन बिल्कुल अलग अलग हो गए, किसी का किसी के साथ कोई लिंक नहीं है। हम इसको अब डेल्टा में कैसे कराएंगे, तो डेल्टा के लिए मैं यहाँ इसको ए टू को बी वन के साथ जोड़ देता हूँ, ठीक है। क्या करा मैंने, ए टू को बी वन के साथ जोड़ दिया। अब एक फेस यहाँ से आ रहा है और एक यहाँ से आ रहा है, तो इस हीटर में कितना फेस आ गया, डबल फेस हो गई ये, ठीक है। अब इसको बी टू को मैंने सी वन के साथ जोड़ दिया, ठीक है। ए टू को बी वन के साथ में, बी टू को सी वन के साथ में, और सी टू को किसके साथ जोड़ दिया, ए वन के साथ। अब आप देख रहे हो हम्म। अब हर हीटर में डबल फेस आ रहा है। एक तो यहाँ ए वन, यहाँ ए वन पर आ गया आर फेस और ये हमारा वी फेस है, तो यहाँ कितना आ गया, डबल फेस हो गया ये, ठीक है। और यहाँ भी डबल फेस आ गया और ये हमारा जो कनेक्शन बन गया है ये बन गया Delta connection. हर हीटर में डबल फेस, ये हमारा 440 का कनेक्शन है Delta connection. लोड भी डिवाइड हो गया, तीनों फेसों पे आ गया और हर हीटर में हमारा डबल फेस भी जा रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये हमारी वीडियो पसंद आएगी। स्टार और Delta connection, हीटर के कनेक्शन हम कैसे करेंगे और लोड को कैसे डिवाइड करेंगे, ठीक है। और आपने अभी तक हमारा channel station of education subscribe नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें इलेक्ट्रिकल से जुड़ी सभी प्रकार की वीडियोज़ के लिए, और बेल आइकन को भी ऑन कर दें जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाए और आसानी से आप हमारी वीडियो देख सकें। आपको हमारी पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।